kitchen और घर का काम तो हम डेली ही करते हैं, लेकिन इन कामों को करने के लिए अगर हमें कुछ टिप्स एंड hacks पता हो तो काम काफ़ी आसान हो जाता है, खुद के लिए हम टाइम भी निकाल पाते हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाला है, एंड तक देखिएगा। अगर आपको पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो आज का मेरा पहला टिप है मांग टीका को लेकर। तो इस समय वेडिंग सीज़न चल रहा है और हम सभी लेडीज़ जो है ना मांग टीका वियर करते ही हैं, चाहे वो गोल्ड का हो या फिर आर्टिफिशियल हो। लेकिन इसमें हमें एक प्रॉब्लम आती है, जब भी देखिए इसको हम अपने माथे पर लगाते हैं तो होता क्या है कि ये जो है स्लिप होता रहता है इस तरह से, मतलब एक जगह नहीं टिकता है और कभी-कभी तो ये पलट भी जाता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगता है। तो इसके लिए हम क्या करें कि ये एक जगह सेट रहे, तो आपको लेना है डबल साइडेड टेप और बस थोड़ा सा ही लेना है, ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो देखिए इस तरह से मैंने थोड़ा सा टुकड़ा ले लिया है। अब हमें क्या करना है, ये जो अंदर के साइड होता है ना मांग टीका के, इसके अंदर साइड हमें लगा देना है और जो ऊपर का पेपर है इसको हटाने के बाद अब आप इसको अच्छे से अपने माथे पर सेट कर लीजिए इस तरह से। बिल्कुल भी ये टच से मस नहीं होगा, बहुत ही बढ़िया से टिक जाता है। तो बहुत ही बढ़िया सा जुगाड़ू टिप है और देखिए मैं आपको करके भी दिखा रही हूँ, खींच भी रही हूँ, फिर भी ये नहीं इधर से उधर हिल रहा है। तो चाहे वो आर्टिफिशियल हो मांग टीका या फिर गोल्ड का हो, आप दोनों में इसी टिप को यूज़ कर सकते हो। तो बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है और इसको हम अच्छे से सेट करने के लिए कई सारे जुगाड़ ढूंढते हैं, लेकिन कोई भी काम नहीं करता है। तो इस टिप को आप जब यूज़ करोगे ना तो आप खुद ही देखोगे कि कितने अच्छे से ये सेट हो जाता है और जब आपको निकालना है तो आप इसको हटा सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ ये टिप आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। अगला टिप है हमारा इस तरह के पैकेट्स को लेकर। जब भी हम बच्चों के लिए कोई भी चिप्स वगैरह के पैकेट लाते हैं ना, तो इसको हम इस तरह से देखिए खोलते हैं। और कभी-कभी क्या होता है कि कितनी भी हम ताकत लगाएं, कभी-कभी ये फटता ही नहीं है। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा टिप शेयर करूंगी जिससे कि आप इसको बहुत ही आसानी से फाड़ पाओगे। तो देखिए आपको क्या करना है, दो हमें कॉइन लेने हैं और इनको एक हमें पीछे के साइड, एक आगे के साइड रखना है, मतलब अपोजिट साइड रखना है और इस तरह से हमें ट्विस्ट करना है। तो इस तरह से देखोगे पैकेट जो है बहुत ही आसानी से फट जाता है। तो इस तरह से हम छोटे-छोटे टिप्स को यूज़ करके अपने काम को आसान बना सकते हैं और टाइम भी बचा सकते हैं। कभी-कभी सीज़र हमें टाइम पे नहीं मिल पाता है तो आप इस टिप को यूज़ कर सकते हो और कॉइन तो हम सभी के पास होते ही हैं, तो आप इसको फटाफट से यूज़ करके अपने काम को आसान बना सकते हो। तो इस तरह से जितने भी पैकेट हैं ना, आप इसी तरह से कट कर सकते हो। बहुत ही यूज़फुल टिप है। एक बार से जब आप ट्राई करोगे ना तो आपको खुद से लगेगा कि हाँ ये टिप यूज़फुल है। और अगर ये टिप पसंद आया है तो अपने फैमिली दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इन टिप्स को यूज़ करके अपने काम को आसान बना सकें। तो इसी तरह के यूज़फुल टिप्स मैं आपको, आपके लिए लाती रहती हूँ। अगर आपको टिप्स पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अगला टिप है हमारा इस तरह की वॉच को लेकर। तो ये जो हैंड वॉच होती है ना, कभी-कभी क्या होता है कि हम इसको रख देते हैं, मतलब वियर नहीं करते हैं, तो होता क्या है कि कभी-कभी इसके जो शीशा लगा होता है इस पर स्क्रैचेस आ जाते हैं और कभी-कभी ये शीशा चिटक भी जाता है। तो ऐसा हम क्या करें कि शीशा जो है अच्छे से सेफ़ रहे, तो इसके लिए आपको लेना है टिश्यू पेपर। और यहाँ पर आप कपड़ा भी ले सकते हो, लेकिन टिश्यू पेपर लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और इस तरह से जहाँ पर ये शीशा लगा होता है ना, वहीं पर हमें इसको अच्छे से रैप कर देना है। और इस तरह से रैप करने के बाद आप कोई भी पतला वाला इलास्टिक ले लीजिए, उससे बढ़िया से इसको टक कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही हम छोड़ देंगे तो ये जो हमने टिश्यू पेपर लगाया है ये निकल जाएगा। तो आप इस तरह से इसको अच्छे से टक कर दीजिएगा और इससे क्या होगा, स्क्रैचेस भी नहीं पड़ेंगे। और दूसरा टिश्यू पेपर लगाया है तो इससे जो है वॉच में नमी नहीं जाएगी, तो बढ़िया से ये सेफ़ रहेगी। तो उम्मीद करती हूँ ये भी टिप आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगला टिप है हमारा बेलन को लेकर। तो बेलन का इस्तेमाल हम सभी अपने kitchen में करते ही हैं और ये जो है लकड़ी का होता है। तो जितने भी हमारे kitchen में लकड़ी के टूल होते हैं तो होता क्या है, इनको जब हम रखते हैं तो आपने देखा होगा कि इनमें जो है अजीब सा फफूंद सा लगने लगता है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए हम क्या करें कि जितने भी हमारे लकड़ी की चीज़ें हैं वो बढ़िया से सेफ़ रहें। तो आपको क्या करना है, कोई भी कुकिंग ऑयल लेना है और इस ऑयल को हमें जो भी kitchen का टूल है लकड़ी का, उसको हमें अच्छे से क्लीन कर लेना है, सुखा लेना है और उसके बाद हमें इस तरह से ऑयल को रब कर देना है। मतलब एक तरीक़ा से इस पे जो है कोटिंग कर देनी है ऑयल की। इससे क्या होगा कि ये बढ़िया से चिकना हो जाएगा, बिल्कुल भी इससे फफूंद वगैरह नहीं लगेगी। आप कितने भी टाइम के लिए इसको रख दो। तो बहुत ही यूज़फुल टिप है और ऑयल तो हम सभी के kitchen में होता ही है। तो यहाँ पर आप कोई भी कुकिंग ऑयल यूज़ कर सकते हो। और इस तरह से देखिए हमको इसे लगाना है। लगाने के बाद आप इसको रख दीजिए, बढ़िया से ये सेफ़ रहेंगे, बिल्कुल भी फफूंद नहीं लगेगी और आप कहीं भी इनको अच्छे से पेपर में रैप करके रख सकते हो। तो उम्मीद करती हूँ ये भी टिप आपको पसंद आया होगा। चलते हैं अपने अगले टिप की तरफ। अगला टिप है हमारा रोटियों को लेकर। तो कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स, रोटियां बना के हम रख देते हैं तो सुबह की रोटी अगर शाम को हमें यूज़ करनी है तो ये ठंडी रोटी कोई भी खाना पसंद नहीं करता है। तो हम क्या करते हैं, जनरली इसको गर्म करने के लिए डायरेक्ट गैस पर गर्म करते हैं, जिसकी वजह से होता क्या है कि कभी-कभी ये ज़्यादा जल जाती है और खाने लायक बिल्कुल नहीं बचती है। तो इसको गर्म करने का आज मैं बहुत ही यूनिक तरीका आपको बताने वाली हूँ जो आपको बेहद पसंद आएगा और इससे रोटियाँ बिल्कुल भी जलेंगी नहीं। तो इसके लिए देखिए हमें लेना है इस तरह का कोई भी बर्तन ले लेना है।
अगर आप जो है रोटियां जो बड़ी हैं तो आप थोड़ा सा बड़ा बर्तन ले लीजिए या फिर जो भी आपको बर्तन लेना है आप इस तरह से ले लीजिए और उसके बाद जितनी भी रोटियां आपको गर्म करनी है इस तरह से बर्तन में डाल देनी है और लिड को हमें कवर कर देना है। तो हमें बर्तन ऐसा लेना है जो कि अच्छे से मतलब रोटियां आ जाएं उसमें। और उसके बाद हमें लेना है कूकर, इसमें थोड़ा सा हमें पानी डालना है। पानी ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि अगर ज़्यादा पानी हम भर देंगे तो जो भी बर्तन हम रोटी वाला डाल रहे हैं इसमें पानी आ जाएगा, तो आपको पानी थोड़ा ही लेना है। और इस तरह से देखिए मैंने पानी को अच्छे से गर्म कर दिया है। और गर्म करने के बाद जिस टिफ़िन में हमने रोटियां रखी हैं ना वो हमें इसी के अंदर रख देनी है। तो इससे हमारी रोटियां बहुत ही जल्दी से गर्म हो जाएंगी फटाफट से, वो भी बिना जले। तो जब भी आपको रोटियां गर्म करनी है आप इसी तरह से कर सकते हो, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। और यहाँ पर मैंने अलग से पानी गर्म किया है। अगर आप कोई दाल सब्जी वगैरह बना रहे हो ना तो उसमें भी इस टिफ़िन को रख सकते हो या फिर उससे जो है अच्छे से गर्म हो जाती हैं। अगर चावल वगैरह है ना तो आप वो भी इसी तरीके से गर्म कर सकते हो। तो बिल्कुल हमारा फ्री में जो है काम हो जाता है। तो इस तरह से देखिए मैंने आपको करके दिखा दिया है। अब मैं आपको इसे खोल के भी दिखाऊंगी कि रोटियां कितने अच्छे से गर्म हुई हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसको साइड में रख दिया है। अब मैं आपको इसे खोल के दिखाऊंगी। तो हल्का सा अभी गर्म ही है इसका पानी और रोटियां काफ़ी देर तक गर्म रहती हैं, आप आराम से इनको यूज़ कर सकते हो। तो देखिए इस तरह से रोटियां हमारी बिल्कुल भी जली नहीं हैं और बढ़िया से गर्म भी हो गई हैं। तो एक बार जब आप इस टिप को यूज़ करोगे ना तब आपको पता चलेगा कि रोटियां कितने अच्छे से गर्म होती हैं और बहुत ही बढ़िया से सॉफ्ट रहती हैं, बिल्कुल भी हार्ड नहीं होती हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये रोटी वाला आइडिया भी आपको पसंद आया होगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हो। तो अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिएगा ताकि मेरे अगले वीडियो का मैसेज आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends and thanks for watching.